राधे दोस्तों, welcome to my channel. स्वागत है आपके अपने चैनल Rekha Ki Duniya में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी के लड्डू बनाने की रेसिपी। सूजी या रवा के लड्डू बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना तो बिल्कुल बच्चों का खेल है। तो आज मैं बताऊंगी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ एकदम से पहली बार में ही लड्डू परफेक्ट बनेगा और लंबे समय तक इसे किस तरह से स्टोर कर सकते हैं वो भी मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आज की रेसिपी अच्छा लगे तो दीजिए अपना ढेर सारा प्यार लाइक और शेयर करके। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो सूजी के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले गैस के ऊपर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दीजिए। जब कढ़ाई हल्का गर्म हो तो गैस का फ्लेम यहाँ पे लो कर दीजिए। कढ़ाई में डाल दीजिए नारियल का बुरादा। अभी बुरादे को यहाँ पे रोस्ट कर लीजिए जब तक इसमें से हल्की हल्की सी खुशबू आने ना लगे। इसका कलर यहाँ पे बिल्कुल चेंज नहीं करना है। तो अभी नारियल का बुरादा यहाँ पे रोस्ट हो गया तो बस इसे इस तरह से बाहर निकाल लीजिए। अभी सेम कढ़ाई में डाल देना है एक चम्मच यहाँ पे देसी घी। घी को मेल्ट कर लीजिए, यहाँ पे लो ही रखना है।
और गैस का फ्लेम
अभी इसमें डाल दीजिए काजू, बादाम और साथ में पिस्ता। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ज्यादा या कम कर सकते हैं। अभी इन्हें हल्का सा यहाँ पे रोस्ट कर लेना है। सभी चीजें यहाँ पे आधा भून जाए तब हमें इसमें डाल देना है किशमिश। तो ये गया किशमिश। तो अभी ड्राई फ्रूट्स के साथ किशमिश को भी यहाँ पे भून लेंगे। जैसे ही किशमिश फूलने लगे बस इसे हमें बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं किशमिश यहाँ पे फूल गया है तो बस इस स्टेज पे इसे भी बाहर निकाल लीजिए। अभी इसे साइड में रख दीजिए। अभी उसी कढ़ाई में मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक कटोरी बारीक वाला सूजी। आपको जितना लड्डू बनाना है यहाँ पर सूजी उतना ले सकते हैं। कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए, फिर उसी हिसाब से यहाँ पे सूजी आप ले लीजिए। तो आप देख सकते हैं सूजी यहाँ पे भुन गया है और मैंने गैस का फ्लेम लो ही यहाँ पे रखा है। तो सूजी अच्छे से भुन गया है। बस इस स्टेज पे गैस का फ्लेम यहाँ पे कर देना है बंद और सूजी का कलर यहाँ पे बिल्कुल चेंज नहीं होना चाहिए, इसीलिए सूजी को लो फ्लेम पे ही भूनना है। तो चलिए फटाफट सब लड्डू बना लेते हैं। उसी प्लेट में सूजी को हमें इस तरह से डाल देना है। सूजी को यहाँ पे हल्का सा ठंडा कर लेना है, बहुत ज्यादा इसे ठंडा नहीं करना है। अभी जितना आपने सूजी लिया है उसका आधा यहाँ पे ले लीजिए पीसी हुई शक्कर। आज मैं इसे बिना चाशनी के बनाऊंगी, तो मैंने आधा कटोरी यहाँ पे पिसी हुई शक्कर का यूज किया है, एक कटोरी सूजी लिया है, 2 से 3 यहाँ पे कुटी हुई हरी इलायची। अभी सभी चीजों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं सारी चीजें यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी इसमें यहाँ पे डाल देना है 3 चम्मच देसी घी। घी आप अपने हिसाब से यहाँ पे थोड़ा ज्यादा या कम कर सकते हैं।
तो ये गया तीसरा चम्मच। अभी इसे भी अच्छे से यहाँ पे एकदम से मिक्स कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं सारी चीजें यहाँ पे अच्छे से एकदम से मिक्स हो गया है। अगर आपको लंबे समय तक सूजी का लड्डू स्टोर करना है तो आप इसमें घी ही सिर्फ डालिए और घी डालकर ही लड्डू को बनाइए। अगर आपको लड्डू को ज्यादा दिन तक स्टोर नहीं करना है तो यहाँ पर 3 से 4 चम्मच गुनगुना दूध डाल दीजिए और दूध को अच्छे से सूजी के साथ मिक्स कर दीजिए, या फिर जरूरत के हिसाब से। यहाँ पे मैंने 4 चम्मच दूध का यूज किया है। अभी हाथों पे हल्का सा घी लगा लीजिए और लड्डू को इस तरह से गोल गोल बांध दीजिए। लड्डू का साइज आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा रख सकते हैं। अगर लड्डू इस तरह से ना बंधे तो आप दूध या घी इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो इसी तरह से सारे लड्डू को बनाकर तैयार कर लीजिए। तो एलो जी, हमारे यहाँ पे बहुत ज्यादा हेल्दी और खाने में बहुत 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 ज्यादा टेस्टी सूजी के लड्डू बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। तो देखा आपने, कम घी बिना चाशनी किए हुए भी आप सूजी के लड्डू बहुत ही आराम से और इजी तरीके से बना सकते हैं। और अभी तो कितने सारे फेस्टिवल आने वाला है, तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए और कैसा बना है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आज की मेरी रेसिपी आपको जरा सा भी अच्छा लगे तो like, share and subscribe. Thank you.